Care में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा एक ट्वीट किया गया, जिसके माध्यम से उन्होंने बताया कि वो रोम के लिए रवाना हो रहे हैं। तो क्या है इनका रोम रवाना होने का उद्देश्य? तो leaving for Rome to attend the G20 summit, Italy summit. जी हाँ, ये G20 Summit का आयोजन होने वाला है 2021 के लिए, जिसके लिए प्रधानमंत्री मोदी जी Italy गए हुए हैं और Italy के रोम शहर में यह आयोजन होगा। यह आयोजन दो दिवसीय है, यानी कि आज और कल 30 और 31 अक्टूबर दो दिन यह आयोजन चलेगा। तो क्या है G20 और G20 के बारे में जानेंगे, कौन-कौन से देश इसमें शामिल हैं और उन देशों के जो हेड ऑफ the country हैं उनके बारे में भी जानेंगे। इन्होंने दो ट्वीट किया था। एक ट्वीट जब ये उड़ान भर रहे थे उस समय की ये फ़ोटो है, जब इन्होंने ट्वीट किया था लीविंग फॉर रोम, और एक ट्वीट है इनका जब वहाँ रोम पहुँच चुके थे। ठीक है, तो हमारे प्रधानमंत्री जी इतने अपडेट रहते हैं, हमेशा न्यूज़ देते रहते हैं। ठीक है, तो ये जब लैंड कर चुके थे उस समय की ये तस्वीर है। आइए बात करते हैं G20 Summit के बारे में। दोस्तों, G20 Summit जो है ये 2021 का आयोजन हो रहा है Italy के रोम शहर में। यह सोलहवां संस्करण होगा। इस समिट का मोटो क्या है? तो people planet and prosperity, people planet and prosperity, triple P इस समिट का मोटो है। यह समिट 2021 में रोम Italy शहर में हो रहा है। तो हमारे लिए आगे और पीछे का भी जानना महत्वपूर्ण है कि यह समिट जो है 2020 में कहाँ हुआ था। तो यह समिट 2020 में रियाद में हुआ था, जो कि सऊदी अरब में है। ठीक है, और 2022 में जो इसका आयोजन है वह बाली में होगा और बाली जो है वो इंडोनेशिया में आता है। ठीक है, बाली इंडोनेशिया में आता है। अब G20 की स्थापना कब हुई थी? तो G20 की स्थापना 1999 में हुई। तो सोचने वाली बात यह है कि यह जो संस्करण है यह महज सोलहवां संस्करण है, जबकि इसकी स्थापना के लगभग कितने साल हो गए? लगभग 22 वर्ष हो गए हैं। तो ऐसा ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि इसका जो पहला समिट है वो 2008 में जाकर हुआ और वह हुआ कहाँ पर? वाशिंगटन डीसी में, और वाशिंगटन डीसी आपका यूएसए में पड़ता है। ठीक है, आइए 20 देश जो इसमें भाग लेंगे तो इसमें यह जो समूह है G20, इसमें कुल 19 देश हैं और एक है आपका यूरोपियन यूनियन, एक संघ है यूरोपियन यूनियन, इसको मिलाकर इसे G20 नाम दिया गया है। तो सभी देशों के नाम देखेंगे, फिर आगे हम मैप पर भी देखेंगे। तो सबसे पहला है जापान। जापान की तरफ से फूमियो किशिदा भाग लेंगे प्रधानमंत्री के तौर पे। दक्षिण कोरिया की तरफ से हैं मून जे इन, जो वहाँ के प्रेसिडेंट हैं। चीन की तरफ से शी जिनपिंग भाग लेंगे, जो कि प्रेसिडेंट है। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से स्कॉट मॉरिसन भाग लेंगे, जो कि प्रधानमंत्री हैं। इंडोनेशिया की तरफ से भाग लेंगे जोको विडोडो, इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट है। दक्षिण अफ्रीका की तरफ से सिरिल रामफोसा भाग लेंगे, प्रेसिडेंट हैं। रूस की तरफ से व्लादिमीर पुतिन भाग लेंगे, जो कि प्रेसिडेंट हैं। भारत की तरफ से माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भाग लेने के लिए रवाना हुए हैं। ब्राज़ील की तरफ से भाग लेंगे जेयर बोल्सोनारो, प्रेसिडेंट है। सऊदी अरब की तरफ से भाग लेंगे सऊदी अरब के king Salman bin Abdul Aziz Al Saud, ठीक है। Italy की तरफ से भाग लेंगे MarioDraghi, जो कि चेयरमैन होंगे और ये होस्ट कर रहे हैं इस G twenty twenty one, twenty twenty one summit को, ठीक है। 2021 के समिट की अध्यक्षता कौन करेंगे? Italy के प्रधानमंत्री MarioDraghi. तो ये हमारे एग्जाम के दृष्टिकोण से भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। फ्रांस की तरफ से भाग लेंगे इमैनुअल मैक्रॉन, जो कि प्रेसिडेंट हैं। जर्मनी की तरफ से भाग लेंगे एंजेला मर्कल, जो कि चांसलर हैं। ब्रिटेन की तरफ से भाग लेंगे बोरिस जॉनसन, जो कि प्रधानमंत्री हैं। तुर्की की तरफ से भाग लेंगे रेसेप तैयब एर्दोगान, जो कि प्रेसिडेंट हैं। कनाडा की तरफ से भाग लेंगे जस्टिन ट्रूडो, जो कि प्रधानमंत्री हैं। यूएसओ की तरफ से भाग लेंगे जो बाइडेन, जो कि अमेरिका के राष्ट्रपति हैं। मैक्सिको की तरफ से भाग लेंगे एंड्रेस मैनुअल लापेज ओब्राडोर, जो कि प्रेसिडेंट है। अर्जेंटीना की तरफ से भाग लेंगे अल्बर्टो फर्नांडीज, जो कि प्रेसिडेंट है। अब यूरोपियन यूनियन 19 देश हो गए हमारा और एक संघ है यूरोपियन यूनियन, उसकी तरफ से भाग लेंगे चार्ल्स माइकल और Ursula von der Leyen. Charles Michel जो है वो प्रेसिडेंट है यूरोपियन यूनियन काउंसिल के, और उर्सुला वान डेर लेयन जो है वो प्रेसिडेंट है यूरोपियन यूनियन कमीशन के। तो यूरोपियन यूनियन कमीशन के जो अध्यक्ष हैं वो हैं उर्सुला वान डेर लेयन। इससे हमारा आ, दो काम हो गया कि हम उस स्टेट और कंट्री और उनके हेड ऑफ कंट्री के बारे में, मतलब उस कंट्री के हेड कौन है, दोनों के बारे में जान लिया। इसके अलावा क्या इतने ही देश शामिल होंगे? तो इसके अलावा इसमें ब्रुनेई, उसके अलावा इसके बाद आपका हो गया Democratic Republic Congo, Netherland और रवांडा, सिंगापुर और स्पेन, ये छह देश भी गेस्ट होस्ट के तौर पर आमंत्रित हैं। ठीक है, तो ये जो समिट है आपका, इसकी पहली बैठक 2008 में वाशिंगटन डीसी में हुई थी और यह जो है 2009-2010 में जो है दो बार आयोजित हुई थी, साल में दो बार आयोजित होने आ, होने लगी थी। लेकिन 2011 में जब फ्रांस ने इसकी अध्यक्षता की थी, उसके बाद से यह साल में केवल एक बार आयोजित होती है। तो यह G2021 summit जो है वह आपका सोलहवां संस्करण है। तो आपसे प्रश्न आएगा कि सोलहवां G20 की बैठक की अध्यक्षता कौन किस देश ने किया या कहाँ आयोजन हुआ, तो यह आपका Italy के रोम शहर में हुआ। ठीक है, 2020 में कहाँ हुआ था, तो यह हुआ था आपका 2020 का जो है आयोजन रियाद में हुआ था और रियाद कहाँ है, यह सऊदी अरब में है। ठीक है, 2022 का आयोजन कहाँ होगा, जो कि सत्रहवां G20 summit होगा, तो सेवनटीन्थ G20 summit जो है वह आपका बाली में होगा। कहाँ होगा दोस्तों, बाली में होगा और बाली जो है आपका वो इंडोनेशिया में है। ठीक है, आगे हम मैप पर देखेंगे, G20 देशों को मैप पर देखेंगे तो यह जो है आपका पॉलिटिकल मैप है, उसमें आप देख सकते हैं कौन-कौन से देश हैं, एक बार रिवाइज करेंगे फटाक से। जापान जिसकी तरफ से थे फूमियो किशिदा, दक्षिण कोरिया की तरफ से थे मून जे इन, चीन से थे शी जिनपिंग, ऑस्ट्रेलिया से थे स्कॉट मॉरिसन, इंडोनेशिया से थे आपके आ, इंडोनेशिया से जोको विडोडो थे। ठीक है, भारत की तरफ से मोदी जी गए हैं, रूस की तरफ से व्लादिमीर पुतिन, और तुर्की की तरफ से जो है आपका वो आपको रेसेप तैयब एर्दोगान है, यूरोपियन संघ की तरफ से उर्सुला वान डेर लेयन और चार्ल्स माइकल दो भाग ले रहे हैं। ब्रिटेन की तरफ से बोरिस जॉनसन गए हैं, जर्मनी की चांसलर हैं एंजेला मर्केल, वो भाग ले रही हैं। फ्रांस की तरफ से इमैनुअल मैक्रोन भाग ले रहे हैं। Italy की तरफ से जो Italy जो है होस्ट कंट्री है, ये बहुत मोस्ट आपके लिए इम्पोर्टेंट है, ये है MarioDraghi. कौन है? MarioDraghi. MarioDraghi जो कि वहाँ के पीएम Italy के प्रधानमंत्री हैं MarioDraghi. सऊदी अरब से भाग ले रहे हैं वहाँ के किंग सलमान आ, सलमान बिन अब्दुल अजीज़ अल सऊद भाग ले रहे हैं। ब्राज़ील की तरफ से भाग ले रहे हैं आपके ब्राज़ील की तरफ से हैं जेयर बोल्सोनारो जो कि प्रेसिडेंट है। अर्जेंटीना की तरफ से भाग ले रहे हैं अल्बर्टो फर्नांडीज जो यहाँ पर देख सकते हैं आप। मैक्सिको की तरफ से एंड्रीज लापेज अब्राडोर भाग ले रहे हैं। यूएसओ की तरफ से जो बाइडेन और कनाडा की तरफ से भाग ले रहे हैं कौन? कनाडा की तरफ से भाग ले रहे हैं जस्टिन ट्रूडो जो कि प्रधानमंत्री हैं। तो ये था आपका यूरोपियन G20 Summit के बारे में। आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट ज़रूर करें और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।